हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर आपके अपने चैनल RAMSHREE POINT पर। मेरा नाम है जितेंद्र यादव और हम Simplification पढ़ रहे हैं। तो इससे पहले एक पार्ट अपलोड कर दिया गया है, अगर आपने नहीं देखा है तो उसे जरूर देख लें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। आज हम इसका दूसरा पार्ट पढ़ने वाले हैं। कल मैंने आपको बिल्कुल बेसिक बताया था संख्याओं के बारे में, नंबर ऑफ कि नंबर का सम कैसे निकालते हैं, एपी के बारे में बताया था, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी कि समांतर श्रेणी के बारे में बताया था, और कुछ क्वेश्चंस भी कराए थे। आज और उस पर बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे कि अलग-अलग टाइप पर हम कैसे उन फॉर्मूलों का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला question जैसे हमें दिया हुआ है कि 20 प्राकृतिक संख्याओं का आपको योग बताना है। तो आपको बताना है कि 20 प्राकृतिक संख्याओं का योग। तो 20 का मतलब आप समझ रहे होंगे कि 1, 2 और ये 3, और कहाँ तक जाना है हमें, 20 प्राकृतिक संख्याओं तक। तो आपको बताना है 20 तक। तो देखो कल मैंने आपको एन नेचुरल नंबर्स के सम का फॉर्मूला बताया था, क्या होता है तो आपने पढ़ा होगा n, n plus one upon two, मैंने आपको ये कल फॉर्मूला बता दिया था, बहुत सारे फॉर्मूले बताए थे, है ना, बहुत अच्छे से पढ़ाया था वो। तो आप देख सकते हैं कल मैंने बताया था कि जब नंबर शुरू से स्टार्ट होते हैं और कहाँ तक जा रहे होते हैं, एन तक जा रहे होते हैं। अब एन यहाँ पर कितना दिया आपको 20, क्योंकि ये 1 2 3 4 कहाँ तक जा रहे हैं, आपने कहा 20 तक जा रहे हैं, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी 20। आपको क्या करना है, बस इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है, एन की जगह 20, और अगर आप कहेंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, आपने कहा 21, क्योंकि 20 और 1 21 बटे में आपका आ जाएगा 2, और आप इससे काट लेंगे 10 बार में, और अगर 21 की गुणा कितने से कर देंगे, आप कहेंगे 10 से करेंगे तो आपका आ जाएगा 210। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखो ऐसे क्वेश्चंस ज़्यादा करने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये फॉर्मूला याद रखना। अब ये 50 दे दे एन की जगह की 1 से 50 तक, तो हमें इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। और मैंने एपी भी आपको बताई थी कि एपी में हम कैसे यूज़ करेंगे, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा और इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं रही होगी। तो नेक्स्ट question और देखते हैं। अगला हमें question दिया हुआ है कि प्रथम 20 प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का आपको योग बताना है। तो प्रथम 20 प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग का मतलब 1 का स्क्वायर आपको बताना है, 2 का स्क्वायर और ये 3 का स्क्वायर और डैश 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 आपको कितने बोला हुआ है, 20, प्रथम 20 प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, तो 20 का स्क्वायर हो जाएगा। तो कल मैंने आपको ये भी फॉर्मूला बताया था कि अगर स्क्वायर लिखे हुए हैं यानी कि वर्ग लिखे हुए हैं तो इसका हम कैसे सम निकाल सकते हैं। देखो ना तो ये एपी बन रही होती है, ना ही ये जीपी यानी कि गुणोत्तर श्रेणी बन रही होती है, तो हम इनको कैसे सॉल्व करते हैं। तो इसका मैंने आपको कल फॉर्मूला बताया था कि n, n प्लस वन और यहाँ हमने लिखा था टू एन प्लस वन और डिवाइड बाय सिक्स, ये कल इसका मैंने आपको फॉर्मूला बताया था। तो आपको पता है कि यहाँ पर भी एन की वैल्यू कितनी है, आपने कहा 20 है। तो बस आपको क्या करना है, एन की जगह 20 लिखना है और डिवाइड कर देना है। तो देखो अगर हम रखें तो 20 और ये कितना हो जाएगा, आपने कहा 21, क्योंकि 20 और 1 21, और 20 दूनी 40 और 1 आपका हो जाएगा 41।
बटे में आपका कितना आ जाएगा, आपने कहा हमारा आ जाएगा छः। अगर हम तीन से काट लें तो तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, अगर हम इसे दो से काटें तो ये दस बार में कट जाएगा, यानी कि हमारे पास बचा ten into seven into forty one. अगर हम मल्टीप्लाई करें तो आपको पता है कितना आएगा, देखो ज़ीरो तो ज़ीरो आ ही जाएगा, ये है ना, टेन का ज़ीरो, सात एकम सात और सात चौक अट्ठाईस, तो दो हज़ार आठ सौ सत्तर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगर आप इसे वैसे निकालने की कोशिश करते कि एक का स्क्वायर ऐड कर लेंगे, दो का स्क्वायर, तो बहुत लेंथी हो जाता। अभी इसने सिर्फ बीस तक दिया है, हो सकता है कि सवाल में वो हमें बीस तक ना देकर चालीस तक दे दे, सौ तक दे दे, तो हम इसी फॉर्मूले की मदद से आसानी से निकाल सकते हैं। तो आई होप आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। तो और क्वेश्चंस देखते हैं और क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं इन पर बेस्ड। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि प्रथम चालीस नेचुरल नंबर्स के क्यूब का आपको सम बताना है, यानी कि प्रथम चालीस है ना प्राकृतिक संख्याओं के घनों का आपको योग बताना है। कहने का मतलब एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब, और आपको कहाँ तक जाना है, आपने कहा हमें जाना है चालीस के क्यूब तक। तो हमें देखो कितना हार्ड हो जाएगा अगर हम इसे क्यूब निकाल कर सॉल्व करने लग जाएं। तो मैंने कल इसका भी आपको फॉर्मूला बताया था कि इसका कैसे फॉर्मूला हम बना सकते हैं। तो इसका फॉर्मूला था n n plus one upon में टू का होल स्क्वायर। यही कल हमने इस फॉर्मूले की बात की थी। आपको पता होगा जब मैंने क्यूब की बात की थी तो मैंने कहा था कि जो नेचुरल नंबर के स्क्वायर का, सॉरी नेचुरल नंबर के जो सम का फॉर्मूला होता है, आपको उसी का क्या करना होता है, स्क्वायर करना होता है। तो बस जब वन क्यूब टू क्यूब कहाँ तक जाना है, आपको चालीस तक जाना है। एन की एन की वैल्यू कितनी होगी आपके पास, चालीस है। अगर एन की वैल्यू चालीस है तो बस आपको यहाँ चालीस लिखना है। तो आपने कहा देखो चालीस और ये कितना हो जाएगा इकतालीस, तो हमने कह दिया चालीस इकतालीस और बटे में कितना आ जाएगा, आपने कहा दो, और इसका स्क्वायर करना है अब आपको। तो देखो आपको आसानी से पता होगा अगर हम इसे इसको काट दे तो ये बीस बार में कट जाएगा। तो पहले आप इसकी मल्टीप्लाई कर लो, चाहे पहले स्क्वायर कर लो। तो पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं, चलो ज़्यादा आसान हो जाएगा हमारे लिए। तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ये दो हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, आपने कहा चार दूनी आठ, यानी कि आठ सौ बीस का स्क्वायर। <clears throat> ठीक है, आठ सौ बीस के स्क्वायर का मतलब हो गया आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करनी है आठ सौ बीस की आठ सौ बीस से। अब देखो स्क्वायर करने का मैंने आपको तरीका, देखो जीरो का स्क्वायर करने की जरूरत नहीं होती है। अगर आप जीरो का स्क्वायर करेंगे तो दो जीरो हो जाएंगे, है ना। तो आपको पता है कि अगर दो जीरो आएंगे, बस मुझे क्या पता करना है कि 82 का स्क्वायर कैसे होता है। तो देखो 82 का स्क्वायर करने का मैं आपको तरीका बताता हूँ, सिंपल हम एक सेकंड में निकाल सकते हैं। पहले आपको क्या करना है, इन दोनों के स्क्वायर लिखने हैं। जैसे दो दूनी चार, स्क्वायर होता है इसका फोर, लेकिन यहाँ पर दो दो डिजिट आपको लिखना कंपलसरी है। जैसे अगर यहाँ सिर्फ चार आया तो मैं अपने हिसाब से यहाँ जीरो लगा लूंगा। अगर मान लो यहाँ पाँच होता तो हम पच्चीस डायरेक्ट लिख पाते, चार होता तो सोलह, तो दो डिजिट हमें लिखनी पड़ेंगी। अगर जैसे दो का स्क्वायर किया तो चार आया, आपने कहा आठ का स्क्वायर करेंगे तो आठ अट्ठे चौंसठ हो गया। अब यहाँ पर क्रॉस आप लगा लेना।
इसके बाद क्या करना होता है, देखो सबसे पहले हमने वही किया, दो का स्क्वायर लिखा और आठ का स्क्वायर लिखा। उसके बाद आपको पता है कि हमें तो इसका स्क्वायर करना है, तो आपको क्या करना है, इसकी इससे मल्टीप्लाई करनी है और उसकी क्या कर देनी है, दो से मल्टीप्लाई। तो आठ दूनी सोलह और सोलह दूनी कितना हो जाएगा, आपने कहा बत्तीस, तो बस आपको यहाँ बत्तीस लिखकर ऐड कर देना है। तो ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा टू, चार तीन सात और ये कितना हो जाएगा सिक्स, यानी कि छः हज़ार सात सौ चौबीस। तो बस आपको छः हज़ार सात सौ चौबीस इसके क्या लिख देना है पीछे, तो ये टोटल आपका आंसर हो जाएगा। आप चाहे लाख में चला जाए क्या किसी में भी चले जाए तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसे ही अगर स्क्वायर आपको निकालना नहीं आता तो आप मुझसे स्क्वायर निकालने के लिए मैसेज कमेंट सेक्शन में बता दें और मैं आपको स्क्वायर निकालना भी सिखा दूंगा। तो आपका यही आंसर है जो कि मैंने ये लिखा हुआ है। तो देखो कितना सिंपल है, अगर आपकी अपनी कैलकुलेशन अच्छी है ना तो आप इसे बहुत आसानी से निकाल पाएंगे। ऐसा कुछ नहीं कि आपके लिए हार्ड है या बहुत ज़्यादा कठिन है, सब आसान है। बस आपको थोड़ा सा क्या करना है, किसी चीज़ के बारे में पढ़ना है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट question की ओर। तो जो अगला question है हमारे पास वो ये है कि दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर और डैश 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 आपको बीस के स्क्वायर तक जाना है। तो हमें ये देखो दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, छः का स्क्वायर और डैश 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 आगे इन्होंने एटीन स्क्वायर लिखा हुआ है और प्लस ट्वेंटी स्क्वायर लिखा हुआ है। तो हमें यहाँ से एक बात पता चल गई कि ये सम संख्याओं के स्क्वायर की सीरीज लिखी हुई है। अगर ये सम संख्याओं के स्क्वायर की सीरीज लिखी हुई है तो कल मैंने आपको सम और विषम दोनों के स्क्वायर का फॉर्मूला लिखाया था। तो इसका फॉर्मूला क्या लिखाया था हमने, हमने कहा था एन एन प्लस वन और यहाँ हमने लिखा था n plus n plus two upon में सिक्स आ गया था। आपको पता होगा कि यही मैंने कल फॉर्मूला आपको लिखाया था। अगर आपने कल की क्लास पढ़ी होगी तो आपको ये फॉर्मूला पता होगा, अगर नहीं पढ़ी है तो पहले उसे जरूर पढ़ लेना, क्योंकि सारा बेसिक मैंने उसी क्लास में बताया था आपको। बस आपको एन की वैल्यू कितनी रखनी है, आपने कहा बीस, यानी कि बीस, फिर कितना आ जाएगा आपने कहा इक्कीस, क्योंकि एक जोड़ना है, फिर कितना आ जाएगा दो जोड़ना है तो बाईस, बटे में कितना आ जाएगा आपने कहा छः। अगर हम इसे काटें तो आप काट लेंगे तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, दो से इसको काट लो दस बार में, तो हमें मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। देखो किसकी, दस की, सात की और किसकी, बाईस की। तो आप जानते हैं कि दस की मल्टीप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं होती, ना दस से डिवाइड करने की कोई ज़रूरत होती है। अगर आपका दस ना नहीं कट रहा है तो पॉइंट लगा लो, काट कर पाँच बनाने की कोशिश मत करो उसे। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करने की जरूरत है तो जीरो लास्ट में ऐसे ही लग जाएगा। तो सात दूनी चौदह का चार हासिल लगा एक, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, और ये वाला जीरो यहाँ पर आ जाएगा। तो पंद्रह सौ चालीस आपका क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। अब देखो ऐसे क्वेश्चन तो आप कर पाएंगे, है ना। अगर यही सीरीज विषम में लिखी होती तब भी यही फॉर्मूला लगता। कल मैंने आपको ये फॉर्मूला बता दिया था कि सम में और विषम में दोनों में यही फॉर्मूला आपका अप्लाई होता है। तो चलो और क्वेश्चंस देखते हैं कि और क्वेश्चंस आपके कैसे बन सकते हैं इस पर बेस्ड। तो देखो आप अगला question देख सकते हैं कि हमें दिया हुआ है पाँच का स्क्वायर, छः का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर और डैश डैश बीस का स्क्वायर। तो लिखा तो देखो नेचुरल नंबर की है फाइव स्क्वायर, सिक्स स्क्वायर और ये सेवन स्क्वायर लिखा हुआ है हमारे पास, और डैश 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 कितने तक लिखा हुआ है, ट्वेंटी का स्क्वायर। अब देखो, अब हम यहाँ पर क्या हो जाएंगे, फंस जाएंगे। अगर यह सीरीज अभी पाँच तक दी है, हो सकता है ये दस से बीस तक की सीरीज दे देता, तब हम क्या करने वाले थे इस question में। तो अब ये question जो हमारे पास है, हम इसमें वो नहीं लगा सकते, पता कैसे, जैसे ये आपको पता है कि पाँच के बाद छः सात लिखे तो ये नेचुरल नंबर ही है, लेकिन ये स्टार्टिंग से नहीं है। कहने का मतलब है अगर ये कहाँ से होते, आपने कहा ये होते चार के स्क्वायर, है ना, प्लस में लिख रहा हूँ मैं अपनी साइड से, यहाँ पर थ्री का स्क्वायर लिखा होता और यहाँ पर टू का स्क्वायर लिखा होता और यहाँ पर लिखा होता आपका वन का स्क्वायर, तब इस सीरीज को करना आसान हो जाता। क्यों हो जाता मेरे भाई, क्योंकि इसके बाद मैं ये कह पाता कि एन नेचुरल नंबर के स्क्वायर की सीरीज लिखी हुई है, जिसके लिए मेरे पास फॉर्मूला है, क्या है, एन एन प्लस वन और ये हमारे पास है two n plus one upon six, हमारे पास ये सीरीज है, तो हम ये लगा पाते अगर ये सीरीज कहाँ से शुरू हो रही होती, एक से, लेकिन आप जानते हैं ये सीरीज यहाँ से शुरू हो ही नहीं रही है। तो हम क्या करेंगे, हम इसे यहीं से शुरू कर लेंगे। एग्जाम में आपको जोड़कर करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आपको पता है कि ये फोर से ही स्टार्ट, यानी कि फाइव से स्टार्ट हो रही है। तो अब कुछ लोग बोलेंगे कि हम ये घटा नहीं सकते, एन तो यहाँ पर पंद्रह होंगे, नहीं मेरे भाई ऐसे नहीं घटता, क्योंकि फर्क पड़ जाएगा, ये फोर थ्री और टू और ये है, तो आप ये बोलेंगे ये तो सोलह शब्द हो रहे हैं ना यहाँ से, तो हम एन की वैल्यू सोलह क्यों नहीं रख सकते, नहीं रख सकते क्योंकि ये स्क्वायर के लिए है और ये तभी अप्लाई होता है जब ये एक से स्टार्ट होता है। तो हम पहले क्या करने वाले हैं, एक से लेकर बीस तक के लिए लगा देंगे, ठीक है। तो आपको पता है कि उसमें कौन कौन सा सम आ जाएगा, फोर के स्क्वायर का, थ्री का स्क्वायर का, टू के स्क्वायर का और वन के स्क्वायर का सम आ जाएगा, उसे हम फिर लगाकर घटा देंगे। तो हम ऐसे ही करने वाले हैं। तो देखो पहले मैं क्या लगा रहा हूँ, इस पूरी सीरीज के लिए लगा रहा हूँ ये फॉर्मूला, तो आप जानते हैं कि हो जाएगा बीस इक्कीस और आपको पता है बीस दूनी चालीस और एक इकतालीस बटे आपका कितना आ गया, आपने कहा छः आ गया। तो देखो ये पूरी सीरीज का सम निकल गया, लेकिन क्या हमें यहाँ तक का सम चाहिए था? आप कहेंगे नहीं, हमें ये वाला सम चाहिए ही नहीं था। अगर नहीं चाहिए था तो मैं एन की वैल्यू कितनी लूंगा, फोर लूंगा और इसमें से घटा दूंगा। तो मैंने कहा एन की वैल्यू देखो हमने फोर ले ली है ना, यहाँ पर कितना हो जाएगा फोर और एक फाइव हो जाएगा, और यहाँ पर चार दूनी आठ और एक नौ बटे छः हो जाएगा। अब क्या हुआ, कितना आसान हो गया अब देखो आपके लिए। अब आप क्या कर सकते हैं इसको सॉल्व। अब कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा ये मैंने क्यों घटाया, तो भाई हमने ये अपनी साइड से ऐड किया है तो इसका सम भी तो हमें घटाना पड़ेगा, है ना। ये बात समझ में आई आपको? आप कभी भी इस सीरीज का यहाँ से फाइव सिक्स सेवन के स्क्वायर से ट्वेंटी के स्क्वायर तक सम नहीं निकाल सकते, आपको इसके पहले का क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। अब एग्जाम में हमें ये ऐड करके दिखाने की थोड़ी जरूरत है, हमें पता है ये पाँच से तो इससे पीछे, पीछे चार ही होगा, तो चार डायरेक्ट करके हम घटा लेते। तो हमें इतना सब करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि अगर सीरीज एक से स्टार्ट नहीं है, ठीक है, तो आपको अलग से करना पड़ेगा, क्योंकि ये वाला हम ऐड करेंगे तो ये वाला हम घटाएंगे भी। आप समझ रहे हो कि इसका मतलब समझ रहे हो आप, इसमें इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर और इसके स्क्वायर का सम ऐड है, तो मुझे वो सम का ऐड तो घटाना ही पड़ेगा, क्योंकि ये मेरे में question में नहीं था। अगर ये question में नहीं था तो हमने घटा दिया। अब देखो सॉल्व कर लेंगे इसे, हम तीन से काट लेते हैं, तीन दूनी छः और तीन सत्ते आपने कहा इक्कीस हो गया, ये दस बार में कट गया आपका, ठीक है। और हम अगर इधर की मल्टीप्लाई करें तो देखो आपको पता है सात एकम सात और सात चौक कितना हो जाएगा आपका अट्ठाईस।
तो 2870 तो आपका ये आ गया। अगर हम इधर घटाने की मतलब काटने की बात करें तो तीन से काट सकते हैं, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ हो जाएगा। दो से इसको काट ले कितनी बार में हो जाएगा, आपने कहा दो बार में, तो पाँच दूनी दस और ये आपका आ जाएगा तीस। तो अब बस आपको क्या करना है, अट्ठाईस सौ सत्तर में से कितना घटा देना है, आपने कहा तीस घटा देना है, तो अट्ठाईस सौ चालीस आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, जो कि यही आपका आंसर होगा इसका रियल। वरना आप अट्ठाईस सौ सत्तर क्या कर देते, आंसर कर देते इसका, अगर आप एन की वैल्यू ये रख देते। कुछ लोगों को कन्फ्यूजन होता कि एन की वैल्यू हम कितनी रख देते, यहाँ से लेकर चल रहे हैं बीस, जबकि एन की वैल्यू एक्चुअल में बीस नहीं है। तो इन बातों को आपको समझना पड़ेगा कि हमें यहाँ पर कुछ ऐड करके कुछ घटाना पड़ेगा। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट question और लेते हैं और फिर समझते हैं कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो अगला जो question है हमारे पास वो यही है कि आठ स्क्वायर प्लस दस स्क्वायर डैश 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 आपको बताना है बीस के स्क्वायर तक। यानी कि मुझे आठ का स्क्वायर दिया हुआ है, दस का स्क्वायर दिया हुआ है और आगे बारह का स्क्वायर होगा, है ना, क्योंकि आप जानते हैं सम की सीरीज लिखी हुई है और आगे डैश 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 हमें दिया हुआ है बीस स्क्वायर तक। तो देखो इसका भी मैं सम ऐसे नहीं निकाल सकता। क्यों नहीं निकाल सकता? अगर ये सम की सीरीज लिखी हुई है तो कहाँ से लिखी हुई होनी चाहिए थी, दो चार छः, है ना, फिर उसके बाद हम आठ पर पहुंचते। तो इसका बाद मुझे एक बात पता चली कि अगर ये सीरीज यहाँ से होती, कहाँ से, जो कि मैं अब लिख रहा हूँ, इसके पहले सिक्स का स्क्वायर होना चाहिए था, इसके पहले फोर का स्क्वायर होना चाहिए था, इसके पहले टू का स्क्वायर भी होना चाहिए था। यानी कि ये जो तीन टर्म्स मैंने फालतू लिखे हैं ये भी इसमें होने चाहिए थे, जो कि ये नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, पहले इनको इसके साथ निकाल लूंगा और उसके बाद इसमें से मैं घटा दूंगा। तो आपको पता है कि अगर सम सीरीज लिखी हुई है, ये क्या लिखी हुई है, सम सीरीज लिखी हुई है, तो आप जानते हैं अगर ये इवन है तो आपको पता है कि इवन के लिए मैंने फॉर्मूला बताया था एन, एन प्लस वन और एन प्लस टू अपॉन में सिक्स, हमने ये क्या ले लिया था, फॉर्मूला लगाया था कल। तो देखो अब आपको पता चल गया कि एन यहाँ पर कितना है, ट्वेंटी है। अगर एन ट्वेंटी तो आप रख लो, तो आपने कहा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन हो जाएगा आपका, ट्वेंटी टू हो जाएगा, क्योंकि आप एन की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, यहाँ बाईस हो जाएगा और बटे में आपका कितना आ जाएगा, आपने कहा छः आ जाएगा। हम इसे काट लेंगे, तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, और हम इसे काट लेंगे दस बार में, तो आप जानते हैं सात दूनी चौदह और सात दूनी चौदह एक सौ चौवन, पंद्रह सौ चालीस आपका क्या आ गया, इसका सम आ गया। लेकिन किस तक का, इसका भी सम ऐड हो गया उसमें। आपको पता है कि ये तो हमें चाहिए ही नहीं, अगर ये नहीं चाहिए तो हमें सिक्स घटाना पड़ेगा, यानी कि six into seven into eight. आप जानते हैं डिवाइड में कितना जाएगा, आपने कहा सिक्स, यानी कि सिक्स से ये सिक्स कट जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, यानी कि मुझे इसमें से क्या घटाना पड़ेगा, छप्पन घटाना पड़ेगा। पंद्रह सौ चालीस में से अगर मैं छप्पन घटाऊंगा तो देखो हम इसे घटाने के लिए ऐसे कर सकते हैं मेरे भाई कि पंद्रह सौ चालीस होता, अगर ये भी चालीस होता इसमें से सोलह हटा दो तो पंद्रह सौ बचता, तो पंद्रह में से आपको बाद में कितना घटाना है, आपने कहा पंद्रह सौ में से हमें सोलह और घटाना है, है ना, पंद्रह सौ में से सोलह घटाना है। अगर हम दस घटाते तो पंद्रह सौ कितना बचता, आपने कहा चौदह सौ नब्बे बचता, उसमें से छः और चला जाएगा तो चौदह सौ चौरासी बच जाएगा आपका। तो कितना आपका आंसर आ जाएगा? चौदह सौ चौरासी। तो आई होप आपको ये क्लियर रहा होगा और कोई दिक्कत आपको अब नहीं आ रही होगी। बहुत आसान है इन सब सवालों को करना, बस आपको थोड़ा सा ये बात समझनी है। अगर आप इस सीरीज की बात करेंगे तो आपको पता है कि मैंने एन कैसे लिखाया था। अगर आप इसकी पिछली क्लास देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैंने ये फॉर्मूला तब लिखाया है जब मैंने इसी सीरीज को दो से स्टार्ट किया है। ऐसा नहीं कि कहीं बारह से स्टार्ट कर दी और हमने सीरीज स्टार्ट कर ली। तो आपको पता है कि अगर बारह है तो इसके आसपास दस होगा सम संख्या, यानी कि मुझे दस तक की क्या करनी पड़ेगी, उसमें से घटानी पड़ेगी। आप डायरेक्ट कर पाएंगे, इतना सब ऐड करने की जरूरत नहीं। जब आप प्रैक्टिस में हो गए, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ इसलिए प्लस करके दिखा रहा हूँ, वरना दिखाने की जरूरत नहीं थी। आपको पता है कि आठ से पहले छः होगा तो मैं यहाँ बीस लिखता और यहाँ छः के लिए घटा देता, हमारा डायरेक्ट आंसर आ जाता। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा और अभी इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। एक दो और क्वेश्चन ऐसे समझते हैं, ये सेम क्यूब के लिए भी है, ऐसा नहीं स्क्वायर के लिए भी है, ये सब चीज़ के लिए है। तो आप ये बात समझ लेना। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि seven square plus nine square dash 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 उन्नीस का स्क्वायर हमें दिया हुआ है। तो हमें दिया हुआ है सेवन स्क्वायर नाइन स्क्वायर और डैश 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 ये हमें दिया हुआ है उन्नीस का स्क्वायर, यानी कि हमें इसका सम बताना है। तो आप जानते हैं कि कैसी सीरीज लिखी हुई है, आपने कहा विषम यानी कि ऑड लिखी हुई है। अगर ये सीरीज विषम है तो आपको पता है कि इसका जो सम का फॉर्मूला था, था वो था एन, एन प्लस वन और n plus <clears throat> two upon six. हमने ये बात की थी कल, है ना, ये वाला फॉर्मूला हमने लिखा था। लेकिन क्या आपको पता है कि ये सीरीज में ये जो फॉर्मूला लगता है वो कब लगता है, जब ये सीरीज किससे शुरू हो रही हो, आपने कहा एक से, यानी कि इससे पहले के जितने भी टर्म्स है वो नहीं है इसमें। अगर वो नहीं है तो हम क्या करेंगे, उनको ऐड कर लेंगे, यानी कि फाइव का स्क्वायर हमें ऐड, ऐड करना पड़ेगा, थ्री का स्क्वायर हमें ऐड करना पड़ेगा और लास्ट में हमें वन का स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा। अब ये सीरीज हमारे काम की हो गई, यानी कि अब मैं इसमें ये फॉर्मूला लगा सकता हूँ, तो आप लगा लो। आपने कहा देखो उन्नीस, यहाँ पर कितना हो जाएगा, आपने कहा बीस, और यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा इक्कीस। तो आपने आराम से क्या कह दिया, बटे में छः, है ना। अब ये जो सम निकला है वो कहाँ तक का निकला है, आपने कहा एक से लेकर उन्नीस के स्क्वायर का सम है, लेकिन मुझे तो पाँच तीन और एक का स्क्वायर चाहिए, नहीं तो हम घटा देंगे। हमने कहा यहाँ पाँच लिखेंगे, यहाँ छः लिखेंगे और यहाँ क्या लिख देंगे हम सात। अब आप कह रहे होंगे गिनती कैसे लिख देना, देखो यहीं पर है, पाँच लिख लिया तो छः फिर सात ही तो बनेगा, क्योंकि पाँच और एक छः और छः यहाँ पर लिखेंगे तो सात हो जाएगा वो। डिवाइड में आपने कितना लिखना है सिक्स। आप जानते हैं सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा आपका, दो से तीन से काट लो, तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, और ये दस बार में आपका कट जाएगा। तो उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस होता है, तो तेरह सौ कितना आ जाएगा आपका, तीस ये आ गया आपका, और आपका यहाँ कितना हो गया पाँच सत्ते पैंतीस। तो उन्नीस सौ तेरह सौ तीस में से आपको पैंतीस घटाना है तो बारह सौ पचानवे आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो देखो कितना सिंपल है हर question को करना, बस आपको क्या करना है, बस थोड़ी सी चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी कि हमें ये सीरीज कैसे सॉल्व करनी है। तो आई होप आप ऐसे टाइप के क्वेश्चंस कर पाएंगे। तो चलिए अब कुछ और क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं जो संख्याओं पर बेस्ड होते हैं। मैंने सारे लिखे हुए हैं आपके लिए, सिस्टमेटिक तरीके से पूरा Simplification पढ़ेंगे, आगे हम रिमाइंडर थ्योरम पढ़ने वाले हैं।
तो पहले इसे पढ़ लेते हैं और फिर विभाज्यता नियम पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे, आगे बहुत सारी चीज़ें आएंगी सरलीकरण में, तो वो सब हम पढ़ने वाले हैं। तो अगला question हमें दिया हुआ है कि तीन क्रमागत सम संख्याओं का जो औसत है वो 24 है। देखो औसत का question है लेकिन वो इसमें भी बेस्ड होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर ये सरलीकरण है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि संख्याएं सम पर बेस्ड है, संख्याओं पर बेस्ड है, तो इसलिए इन क्वेश्चंस को हमने क्या लिखा हुआ है, Simplification में लिखा हुआ है। तो तीन क्रमागत सम संख्याओं का औसत कितना है, आपने कहा 24 है। बीच वाली हमसे संख्या पूछी हुई है। देखो आपको पता है कि तीन क्रमागत सम संख्याओं का औसत कितना है, 24। अगर आपने मेरी औसत की वीडियोस देखी होंगी तो मैंने आपको औसत पढ़ाया तो आप इस question को चुटकियों में कर पाएंगे, बिना पेन उठाए आप इसको कर देते, क्योंकि आपको पता है कि तीन क्रमागत सम संख्याओं का अगर औसत 24 है तो औसत मैंने बताया था औसत में कि औसत हमेशा बीचों बीच की संख्या होती है। किसी भी सीरीज का अगर आपको औसत निकालना है तो औसत हमेशा क्या होती है, बीचों बीच की संख्या होती है। यानी कि अगर तीन सम संख्या लिखी हुई है तो एक तो ये हो ही गई और दो, एक इसके आगे लिखी होगी और एक इसके पीछे लिखी होगी। तो हमसे इसमें क्या पूछा हुआ है, बीचों बीच वाली संख्या क्या होगी, तो आप जानते हैं 24 होगी। हम वैसे भी बता दे रहे हैं, देखो ये 22 आना चाहिए था और ये 26 आना चाहिए था, ये बीचों बीच की संख्या क्या हो गई आपका, यही हो गई, यही औसत है। और औसत हमेशा क्या होता है, बीचों बीच की संख्या। अब हम बता देते हैं कैसे होता है। देखो कुछ लोगों का कंफ्यूजन होगा क्योंकि एवरेज अगर आपने नहीं पढ़ा तो आप कहेंगे तो कुछ भी बता रहे हैं। मैं एक बात करता हूं, जैसे आपके पास लिखा हुआ है 2, 4 और 6, अगर आप इसका एवरेज निकालेंगे तो आपको पता है कि अगर ये सीरीज कैसी है, आपने कहा यह है समांतर श्रेणी में। अब समांतर श्रेणी में क्यों है ये, समांतर श्रेणी में इसलिए है कि उसके दो पदों का गैप सेम है। देखो यहाँ पर भी कितने का गैप है, 2 का, यहाँ पर भी गैप है 2 का। तो कल मैंने आपको ये बात बताई थी समांतर श्रेणी में कि अगर आपको समांतर श्रेणी का एवरेज निकालना होता है तो आपको फर्स्ट और लास्ट टर्म जोड़कर क्या कर देना होता है, आधा। तो 6 और 2 8, 8 का आधा करेंगे आप 4, और देख रहे हैं वही आपका क्या है, बीचों बीच में है। तो जो एवरेज होता है वो क्या होता है, बीचों बीच में होता है। तो इस question का आंसर सिर्फ इतना सा था कि हम क्या कर लेते, इस question को पढ़ के ही बता देते कि अगर उसने बीचों बीच की संख्या पूछी है और सीरीज कैसी है, सम है और संख्याएं कितनी है, 3। इस बात का याद रखना, अगर संख्याएं 3 हैं तो आपको पता है कि एवरेज यहाँ पर है तो एक संख्या यहाँ पर होगी, यानी कि तीसरी संख्या यहाँ होगी और दूसरी संख्या यहाँ पर आपकी होनी चाहिए। तो बस हमने इसी को क्या कर लिया, इसी मेथड से हमने इस question को कर लिया पढ़कर तुरंत। तो I hope आपको क्लियर रहा होगा। और question से लेते हैं, चलो अभी समांतर श्रेणी मैंने सिर्फ आपको थोड़ी सी झलक बताई है। समांतर श्रेणी में आपको पूरे अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा, एकदम बेसिक से पढ़ेंगे समांतर श्रेणी को कि कैसे question उस पर बनते हैं। अगर आपने टेंथ में समांतर श्रेणी पढ़ी होगी तो आपको जरूर समझ में आ जाएगी। तो अगला question है हमारे पास कि पांच क्रमागत सम संख्याओं का जो योग है वो 80 है। तो आपको पता है कि पांच क्रमागत सम संख्याएं हैं और योग कितना है, 80 है। तो सबसे छोटी सम संख्या आपको बतानी है। तो देखो पांच क्रमागत सम संख्याएं हैं, तो आप ना ऐसे ना करो इसे कि हम कहाँ तक कर, देखो सम संख्या अगर करने का मेथड की बात करें तो पहली सम संख्या अगर हम x मानते हैं तो दूसरी हमें x प्लस टू माननी पड़ेगी, x प्लस फोर माननी पड़ेगी, x प्लस सिक्स माननी पड़ेगी, तो हम कहाँ तक करते रहेंगे। तो मैं ऐसा करता हूँ इस question में <coughs> कि उनका अगर योग 80 है और वो पाँच संख्याएँ हैं तो उनका एवरेज निकाल लेते हैं। आपने कहा पाँच से भाग करेंगे तो सोलह पंजे अस्सी होता है, यानी कि बीचों बीच की जो संख्या होगी ना वो उनके बीच की सोलह होगी। अब मेरे लिए निकालना आसान है। तो मैंने कहा अगर पाँच संख्याएँ हैं और एवरेज बीच में है तो चार, दो इसके इधर होनी चाहिए, दो इसके इधर होनी चाहिए। तो आप जानते हैं सीरीज कैसी है, आपने कहा सम, क्योंकि हमें बोला है पाँच सम संख्याओं का जो योग है वो अस्सी है, तो हमने कह दिया इन पाँच सम संख्याओं का जो एवरेज होगा वो कितना होगा, आपने कहा वो सोलह हो जाएगा आपका। अगर एवरेज सोलह है तो यहाँ पर कितना होगा, आपने कहा अट्ठारह, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, आपने कहा बीस, इधर फोर्टीन और यहाँ पर ट्वेल्व हो जाएगा। तो सबसे छोटी संख्या कौन हो जाएगी, आपने कहा ट्वेल्व हो जाएगी। अब अगर हम इसे मेथड से करने की बात करते हैं ना तो हमें कैसे करना पड़ता है, देखो पहली संख्या x मानते हैं हम सम, फिर हम कहते हैं x प्लस टू है। अब कुछ लोग कहेंगे कि भाई टू क्यों माना, होनी चाहिए थी तो x प्लस वन, नहीं, अगर सम और विषम की बात करता है तो टू ही ऐड होता है, क्योंकि अगर आपने ये दो ले लिया तो वो चार बनना चाहिए था, अगर आपने एक ऐड कर दिया होता तो वो तीन बन जाता। तो जब भी सम और विषम की बात करता है तो हम इसे x तो x प्लस टू मानते हैं, अगला x प्लस फोर होता, इसके बाद x प्लस सिक्स होता, और इसके बाद भी x प्लस एट होता, और हम इन सबको क्या कर देते, अस्सी के बराबर रख देते सम करके, तब आपको x की वैल्यू मिल जाती है ना, जो कि कितनी आएगी, ट्वेल्व आएगी। तो देखो इतना सब करने की जरूरत नहीं है, अभी हम यहाँ सॉल्व करेंगे तो इससे अच्छा अपने मेथड को ऐसे करो, आसानी से आप सारे क्वेश्चंस कर पाएँगे। तो ये क्वेश्चंस भी आपने कर लिया होगा। देखो और क्वेश्चंस की बात करते हैं थोड़े से। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि छह सम संख्याओं का औसत ग्यारह है, तो प्रथम व अंतिम संख्या क्या है। देखो छह सम संख्याओं का औसत ग्यारह है, अब औसत तो भी बीचों बीच की संख्या होती है, लेकिन अगर हम सम संख्याओं की बात करें तो ये सम नहीं है, ये कैसा है, आपने कहा ये तो विषम है। तो अगर सम संख्याओं की बात करें तो तीन इसके आगे होनी चाहिए थी, तीन इसके पीछे होनी चाहिए थी। क्यों होनी चाहिए थी, क्योंकि छह सम संख्याओं की बात की हुई है। कभी भी सम संख्याओं का अगर जोड़ा बन रहा है जैसे छह का आठ का, तो ये बात याद रखना कि उनका एवरेज हमेशा कैसा आएगा, विषम। और सेम ये विषम के लिए भी है, अगर जैसे पाँच विषम संख्याओं का औसत तो सम हो सकता है, लेकिन छह विषम संख्याओं का औसत सम नहीं हो सकता। तो बस आपको पता है कि इसके पहले कौन होगी, बारह, फिर यहाँ चौदह होनी चाहिए और यहाँ सोलह होना चाहिए, इधर दस होगा आपका, इधर आठ होगा और इधर कितना होगा, आपने कहा छह। अब कुछ लोग कहेंगे कि भाई ये ग्यारह है, तो देखो बीचों बीच का ही तो है, जो मैंने कहा वो गलत थोड़ी कहा, मैंने कहा कि एवरेज हमेशा बीचों बीच की संख्या होती है। अगर ये बीचों बीच का है तो आपको पता है ये एवरेज है हमारा, यानी कि सबसे बड़ी संख्या कौन हो जाएगी आपकी, सोलह हो जाएगी और सबसे बड़ी छोटी संख्या छः हो जाएगी। यहाँ पर सम संख्या लिखी हुई है, इसलिए हमने तेरह और पंद्रह और यहाँ पर हमने नौ और यहाँ पर सात और यहाँ पर पाँच नहीं लिया, क्योंकि ये सारी विषम संख्याएं हैं। कल मैंने आपको सम और विषम, भाज्य, अभाज्य, सहभाज्य, पूर्णांक, परिमेय, अपरिमेय सारी संख्याओं की बात की थी आपके सामने, तो आपको ये question भी समझ में आ गया होगा। देखो आज एक और question मैं आपको बताने वाला हूँ, वो आप एवरेज पे भी कर सकते हैं और सिंपल ऐसे भी कर सकते हैं। तो हमसे इस question में बोला क्या हुआ है, हमसे बोला हुआ है पचास सम संख्याओं का औसत ना पचपन है। अब देखो इस question को कैसे कर लेंगे, संख्याएं पचास है और आपको पता है कि एवरेज कितना आपने कहा पचपन है, तो पच्चीस इसके इधर होनी चाहिए थी, पच्चीस इसके इधर होनी चाहिए। अब मैं कहाँ तक जाते रहूंगा, है ना, मैं तो अगर पागल हो जाऊंगा इस question को एग्जाम में सॉल्व करूंगा तो मैं कैसे पचास इधर और पचास इधर लिखूंगा। तो हमसे बोला है तो पहली व अंतिम संख्या का अंतर क्या होगा। अब देखो ऐसे क्वेश्चंस को जब आपको पता है कि ये बहुत लॉन्ग हो जाएगा, इसका मतलब इस question में कुछ ना कुछ उसने जरूर दिया होगा जिसकी वजह से मैं क्या कर सकता हूं, सॉल्यूशन कर सकता हूं। अब देखो मैं कुछ सम संख्या लिखने वाला हूं, जैसे दो, चार, छह और आपका कितना आ जाएगा आठ मान लो यहाँ पर, क्योंकि पचास हम भी सम मान लेते हैं। तो देखो अगर हमने चार से ही हम बात कर लेते हैं, है ना, चार संख्याओं से ही हम बात कर लेते हैं, तो आप इसके एवरेज की बात करेंगे बीचों बीच, बीचों बीच में कौन है चार और पाँच, छह के, आपने कहा भाई पाँच है। अगर हम क्या करें, अगर हम क्या करें कि इसका और इसका अंतर आपको करना है तो कितना आएगा आपका, आप इसका योग पूछा अंतर पूछा है, पहली और अंतिम संख्या का आपका अंतर क्या है। तो देखो संख्याएं कितनी हमने लिखी हैं, एक दो तीन चार, आपने संख्याएं लिखी हैं चार। ये बात याद रखिएगा कि इनका एवरेज कितना है पाँच है और संख्याएं कितनी लिखी हैं हमने चार। तो अगर मैं इनके पहले वाली संख्या यानी कि सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या का अंतर करूं तो कितना आ रहा है, आपने कहा यार अंतर आ रहा है इसका छह। तो अब मैं यहां पर कैसे पहुंचूं कि भाई पचपन है और पचास संख्याएं दी हुई हैं, यहां लिख लेते हैं कि एवरेज पचास संख्याओं का एवरेज कितना है, आपने कहा इनका एवरेज है हमारे पास पचपन। अब ये बताओ मुझे कि क्या आपके दिमाग में कोई बात हिट हुई, क्या बात आपको हिट करनी थी मेरे भाई कि अगर मैं आठ में से दो घटा रहा हूं तो छह बच रहा है, कि मैं इस सिस्टम से यहां पर कैसे पहुंच पाऊं, इस question को मैं कैसे सॉल्व कर पाऊं। तो देखो हम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं कि यार देखो रीजनिंग लगाओ थोड़ी सी कि यहाँ चार संख्याएं थी तो हमने क्या किया हुआ है, यहाँ पर एक कम किया हुआ है और दो से मल्टीप्लाई की हुई है, अंतर कितना आ गया आपका छह। सब पर अप्लाई होगा, ऐसा नहीं कि इसी question पर ये ट्रिक अप्लाई हो रही है, सब पर अप्लाई होगी कि आपको क्या करना है। अगर हमें सम संख्याओं की सीरीज दी हुई है, पचास सम संख्याओं का एवरेज कितना आपने कहा पचपन है यानी कि इसकी लास्ट वाली संख्या जो रही होगी और इधर वाली लास्ट वाली जो संख्या रही होगी उनका अंतर कितना आएगा, आपने कहा इसमें से एक आपको कम करना है 49 और उसका आपको क्या कर देना है, ट्वाइस कर देना है, तो 98 इन संख्याओं का क्या रहा होगा अंतर। तो देखो अगर आपको ना ये बात समझ में नहीं आती या आपको ये बात पता नहीं होती तो आप इसका एवरेज निकालने के बाद भी इस question को कम से कम एक पेज भर देते। ये बात आप समझ लो कि हमें भाई 25 संख्याएं ऐसे लिखनी है, 25 संख्याएं ऐसे लिखनी है तो मैं कैसे करूंगा, मुझे सारी संख्या इधर लिखनी पड़ती, सारी संख्या इधर, और फिर मैं क्या करता उनको सब्ट्रैक्ट करता, घटाते। लेकिन हम ऐसा नहीं करने वाले हैं। मैं एक और एग्जांपल से इसको समझाता हूँ कि हम कोई भी नंबर ले लें, जरूरी नहीं आपको यही नंबर लेना है, कोई भी संख्या ले लो, इसमें एवरेज का कोई इस्तेमाल ही नहीं है। बस आपको ये याद रखना है कि ये विषम होना चाहिए, है ना। देखो अब क्या हमें पता चला कि मैंने दो, चार, छः, आठ, दस कितनी हो गई, दो, दो, चार, पाँच और एक और ले लो बारह, क्योंकि यहाँ पचास बोला हुआ है तो पचास से कर रहे हैं, यानी कि मैं सम ले रहा हूँ। जैसे यहाँ डिजिट सम दी, अगर विषम की बात होती तो हम विषम ले लेते। तो मैंने कहा कि अगर मैं इनकी बात करूं तो ये संख्या कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो देखो इनका है छः। आपको पता है इसका क्या करना है हमने, एक कम और उसका ट्वाइस कर देना है, तो कितना आएगा आपका दस। क्या ये बात सही है कि इसकी पहली और लास्ट वाली संख्या का अंतर भी कितना आ रहा है दस? तो आप कहेंगे कि बारह में से दो गए, आप कहेंगे दस, बिल्कुल आ रहा है। तो देखो आप किस पर भी अप्लाई करो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट question है आपके लिए। आपको ये मेथड अगर समझ में आएगा तो प्लीज़ क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। देखो बहुत आसानी से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, हर चीज़ अच्छे से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो I hope आपको ये question क्लियर हो गया होगा और इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आई होगी। और क्वेश्चंस लेते हैं एक दो और करते हैं उनको कि भाई हम ऐसे क्वेश्चंस को कैसे कर पाएंगे। देखो जब कोई बहुत बड़ा question हो ना एवरेज पर या किसी भी चीज़ पर बेस्ड, आपको लगे कि इसका सॉल्यूशन बहुत लंबा जाएगा, तो ऐसा नहीं इसका सॉल्यूशन लंबा जाएगा, जरूर उस ना उस question में कुछ ना कुछ ऐसा दिया होता है आपको जिससे आप उसे चुटकियों में कर पाएंगे। बस आपको पकड़नी है उसकी नब्ज कि हम कैसे उस question को कर पाएं। तो अगला जो question हमारे पास है वो यही है कि पांच क्रमागत विषम संख्याओं का जो योग है वो 145 है। भाई पांच क्रमागत विषम संख्याएं हैं, ये संख्याएं कैसी हैं, आपने कहा विषम है, वो भी क्रमागत है। अब देखो क्रमागत का मतलब आप समझते हो, क्रमागत का मतलब होता है कंजुगेटिव, यानी कि जैसे तीन आया तो उसके बाद पांच आएगा, तीन के बाद सात नहीं आ सकता क्योंकि वो क्रमागत नहीं हो रही हैं। तो क्रमागत अगर वो बोलेगा तो तीन के बाद पांच आएगा। तो अगर पांच क्रमागत संख्याओं का योग जो है वो 145 है, अगर योग 145 तो, तो हमने कहा हम इसका एवरेज निकाल लेंगे। अगर एवरेज निकालते हैं तो योग बटे आपने क्या कहा संख्या पांच, तो पांच से कितनी बार में कट जाएगा, पांच ही कम, पांच दूनी दस कर, पांच दूनी दस और पांच दूनी पैंतालीस, यानी कि ट्वेंटी नाइन। यानी कि मुझे ये पता चल गया कि ट्वेंटी नाइन इनका एवरेज है। अगर ट्वेंटी नाइन एवरेज है और आप जान कि अगर संख्याएं पांच हैं यानी कि पांच है तो दो इधर होनी चाहिए और दो आपकी किधर हो जाएंगी, इधर हो जाएंगी। तो आप बताओ हमसे क्या question में पूछा हुआ है, हमसे इस question में ये पूछा हुआ है तो सबसे छोटी व बीच वाली व अंतिम संख्या बताओ। तो देखो बीच वाली तो आपको पता चल गई है, तो बीच वाली तो संख्या यही हो गई। अब हमसे पूछा सबसे छोटी, तो छोटी की बात करें देखो उनतीस से पहले कौन होता है विषम, आपने कहा सत्ताईस होता है। सत्ताईस से भी पहले कौन होता है, पच्चीस होता है। अभाज्य की बात नहीं कर रहे हैं, विषम की कर रहे हैं। तो सबसे छोटी आपकी कौन हो जाएगी, आपने कहा सबसे छोटी हमारी हो जाएगी पच्चीस। तो ये सबसे छोटी हो गई आपकी। और सबसे बड़ी की बात करेंगे तो हम आगे बात कर लेंगे, उनतीस के बाद तीस सम होता तो इकतीस आएगा, इकतीस के बाद आपका क्या आ जाएगा तैंतीस। तो सबसे कौन सी हो गई, बड़ी ये वाली हो गई। तो देखो अगर आप थोड़ा सा भी क्या करते हैं, आपको एवरेज की थोड़ी सी भी समझ थी तो आप इन सारे क्वेश्चंस को कर पाते, जबकि ये मैंने किसमें लिखे हुए हैं, नंबर सिस्टम में लिखे हुए हैं। तो कल हम पढ़ने वाले हैं कुछ और आगे के क्वेश्चंस, तो और कल देखेंगे हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे रिमाइंडर थ्योरम की रिमाइंडर थ्योरम पर कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ।